हमें अक्सर ऐसे लगता है कि कोई चीज़ होना बहुत डिफिकल्ट है, पूरी लाइफ बहुत डिफिकल्ट है, हैप्पी होना बहुत डिफिकल्ट है। और जब आसपास सब कुछ नेगेटिव हो रहा है, आप अपनी हर एक कोशिश में हार रहे हो, तो पॉजिटिव कैसे सोचेंगे, किस बारे में सोचेंगे? चलो पॉजिटिव सोचने के लिए रेडी हो भी जाएंगे हम कि ठीक है पॉजिटिव सोचेंगे, बट कोई थॉट ही नहीं आता है माइंड में, क्योंकि कोई ऐसी चीज बच ही नहीं जाती है जिसके लिए हम पॉजिटिव फील करें। हम अक्सर अपनी खुशियों को बाहरी चीजों से जोड़ते हैं कि मेरे साथ ये हो जाएगा तो मैं हैप्पी फील करूंगी, वो वापस आ जाएगा तो मेरी जिंदगी खुश हो जाएगी, ये जॉब मुझे मिल जाएगा तो मैं हैप्पी रहूंगी। तो हम हमारी हैप्पीनेस को बाहर की सिचुएशंस से कनेक्ट करते हैं। अगर बाहर कुछ खराब हो गया तो मैं हैप्पी नहीं रहूंगी, बाहर कुछ अच्छा हो गया तो ही मैं हैप्पी रहूंगी। लेकिन मैंने ये बात रियलाइज की और एक्चुअली सुशांत सिंह ने भी ये बात उनके एक इंटरव्यू में बोली थी, and I was so shocked to to listen to him कि ये थॉट्स सेम मैच करते हैं और मुझे वो बहुत पसंद है, उनके थॉट्स मुझे बहुत पसंद है। तो उन्होंने भी यही बोला था कि हैप्पीनेस जब हम किसी चीज से जोड़ते हैं और वो चीज हो जाती है तो वो हैप्पीनेस खत्म हो जाती है अपने आप। जैसे मुझे कार चाहिए तो मैं बहुत प्रैक्टिस करूंगी कि कार चाहिए, कार चाहिए, कार चाहिए, और अचानक वो कार मिल जाती है। कुछ दिन हैप्पी फील होगा, उसके बाद कुछ फील नहीं होगा, राइट? सब नॉर्मल सा लगने लगेगा, बहुत यूज टू हो जाएंगे हम उस कार से। मेरी कार है, रोज ही चलाती हूँ, आदत हो गई है, कुछ नयापन उसमें नहीं लगेगा। तो हैप्पीनेस जो चीजों से मिलती है हमें वो टेम्पररी होती है। परमानेंट हैप्पीनेस के लिए हमें अपने आप पे काम करना होता है, मेडिटेशन करना होता है, हम क्या सोचते हैं दिन भर उस सोच को अलग अलग करके डिवाइड करना होता है। डिवाइड यानी नेगेटिव और पॉजिटिव में नेगेटिव थॉट्स के ऊपर काम करना होता है कि ये जो नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं मेरे माइंड में वो क्यों आ रहे हैं, कैसे मैं इन्हें ठीक कर सकती हूँ, इनका मूल कारण क्या है, रूट कॉज क्या है। अगर जैसे मैंने एक एग्जाम्पल में बताया कि मुझे बेहोश होकर गिरना था, उसके पीछे का कारण मैंने ये सोचा कि मैं अटेंशन चाहती थी, तो वो उस अटेंशन के ऊपर मैं काम करूंगी कि तुझे किसी और के अटेंशन की जरूरत नहीं है, तू अपने आप के लिए काफी है। किसी दुनिया ने कुछ तुझे बोलना चाहिए तभी तू इम्पोर्टेंट फील करेगी, ऐसा जरूरी नहीं है। तो ये बातें मैं अपने आप को बताकर उस इशू को सॉल्व करने की कोशिश कर सकती हूँ। अपने पॉजिटिव थॉट्स की लिस्ट बना के उस पर काम करना स्टार्ट कर सकती हूँ। काम करना यानी उसको फील करना स्टार्ट कर सकती हूँ। जिंदगी में जितनी अच्छी चीजें हैं उस पर काम करना। तो ये जो है ना, इसको हम बोलते हैं self help, self love, self growth. खुद की ग्रोथ, खुद की हेल्प करना, खुद से प्यार करना, ये सारी चीजें हमें अंदर से हैप्पी बनाना स्टार्ट कर देती हैं। और एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो प्योरली मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से आई है कि मैं प्राउडली बोल सकती हूँ कि हाँ मैं ये चीज़ आपको बता रही हूँ, मैंने किसी और से नहीं सीखी है, वो ये है कि जब आप अपने लाइफ में कोई गोल बनाओगे, चाहे वो छोटा गोल हो या बड़ा गोल हो, गोल यानी उद्देश्य, कोई उद्देश्य जब बनाओगे तो आप इतने खो जाओगे उस उद्देश्य को पूरा करने में हर दिन कि आप अपने आप अपनी लाइफ से, उस प्रोसेस से, हर एक चीज से पॉजिटिव फील करना स्टार्ट कर दोगे। भले ही आप Suicide तक क्यों ना पहुंचे हो। क्यों Suicide तक पहुंचता है इंसान? क्योंकि उन्हें जीने की इच्छा ही नहीं होती, लाइफ में कोई interest ही नहीं होता, सब कुछ तो बुरा हो रहा है तो जी के क्या करूं, यानी कारण चाहिए जीने के लिए। तो हम अपने आप को कोई उद्देश्य डिसाइड करके, अपने आप को एक टास्क, अपने आप को एक गोल देके हम अपने आप को कारण देते हैं। आपने नोटिस किया होगा कि ऐसी जो सुसाइडल फीलिंग्स होती हैं ये ज्यादातर अनमैरिड लोगों में होती है, क्योंकि हमें बांध के रखने वाली कोई चीज नहीं है। कभी कभी करियर होता है कि हाँ चले एक बार ये बन के दिखाना है करियर में तो ये मैं करूंगी, उसके पीछे हम लग जाते हैं। कभी प्यार होता है कि नहीं इसके साथ जिंदगी बितानी है तो मैं जीऊंगी, अच्छे से रहूंगी। कभी किसी के पास ना करियर है, ना प्यार है, ना जॉब है, कोई भी अगर गोल ही नहीं है, कोई उद्देश्य ही नहीं है जीने का, तो ऑफ कोर्स लाइफ यूजलेस लगेगी। मैरिड लोगों का ये होता है कि उनके लाइफ में एक बच्चा आ जाता है, एक नई जान, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है, तो उन्हें जीना पड़ता है, मन ना हो फिर भी जीना पड़ता है। और फिर वो अपने आप को इतना झोंक देते हैं उनकी केयर करने में, वो बच्चों की केयर करने में, कि वो जिए जाते हैं जिए जाते हैं, फिर वही कंप्लेंट्स करते हैं, रोते हैं, अनहैप्पीली आधे मन से जिए जाते हैं, सिचुएशंस को फेस करते रहते हैं, because उनके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं होता है। तो इससे उनकी पूरी जिंदगी का एक मकसद बन जाता है कि मेरे बच्चे को मैं अच्छे से पालूंगी, संभालूंगी, उसकी केयर करूंगी, उसके लिए जीऊंगी। तो वो एक लाइफ में गोल बनता जाता है और उसी में वो इतना इन्वेस्ट हो जाते हैं कि पूरी लाइफ कट जाती है और पता नहीं चलता। वैसे हम लोगों के पास कोई रीजन नहीं होता, इसलिए हमें ऐसा लगता है कि बस नहीं चाहिए ये सब। इसीलिए गोल्स अपने लाइफ में डिसाइड करना बहुत इंपॉर्टेंट है, अपने आप पे काम करना बहुत इंपॉर्टेंट है। बाहरी हैप्पीनेस आप कितनी भी पालो लेकिन वो खत्म हो जाएगी।
इस दुनिया में हर पल आपके साथ अलग अलग घटनाएं घटेंगी, कुछ अच्छी होंगी कुछ बुरी होंगी। अगर उसके हिसाब से आपकी हैप्पीनेस बार बार चेंज होते जाएगी तो आप कभी परमानेंटली हैप्पी हो ही नहीं पाओगे। इसीलिए परमानेंट हैप्पीनेस के लिए अपने माइंड पे, अपने थॉट्स पे काम करना ज़रूरी है। माइंड और थॉट्स पे काम करने का सबसे बेस्ट तरीका है मेडिटेशन करना। ये हर जाति के इंसान कर सकते हैं, हर धर्म के कर सकते हैं, इसमें कोई रिलीजन नहीं होता है। सो आप मेडिटेशन की हेल्प लीजिए, अलग अलग books पढ़िए, अपने आप के लाइफ में एक मकसद डिसाइड कीजिए, भले ही छोटा सा मकसद क्यों ना हो, और अपने आप को हर दिन थोड़ा सा बेहतर बनाने की कोशिश में लग जाइए। लाइफ अपने आप सुंदर बनती जाएगी।